नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं वीडियो लेकर आई हूँ कुंभ लगन व कन्या राशि के लिए वर्ष 2024 का राशिफल। जो मेरे नए दर्शक हैं उनको मैं बता दूँ, मैं लगन व राशि दोनों से वीडियो डालती हूँ और आज का कॉम्बिनेशन कुंभ लगन व कन्या राशि है। सबसे पहले हम समझें कि कुंभ लगन व कन्या राशि का क्या अर्थ है। यह आपकी लगन कुंडली है, पहले भाव में ग्यारह नंबर लिखा है, इसका अर्थ है आपका कुंभ लगन है। चंद्रमा आपके अष्टम में बैठा है, छह नंबर में, इसका अर्थ है आपकी कन्या राशि। यानी आपका कॉम्बिनेशन अगर कुंभ लगन व कन्या राशि का बनता है तो आप वीडियो देखकर लाभ उठा सकते हैं। सबसे पहले हम चार बड़े ग्रहों के गोचर की बात करते हैं। कुंभ लगन पर शनि महाराज का गोचर हो रहा है, लग्नेश शनि स्वराशि के चल रहे हैं। राहु जो है कुटुंब भाव में है, वर्ष के आरंभ में देवगुरु बृहस्पति तीसरे भाव में होंगे और मई 2024 के बाद चौथे भाव में चले जाएँगे। केतु का गोचर अष्टम में हो रहा है। कन्या राशि की अगर बात करें तो लगन पर केतु का गोचर हो रहा है, शनि महाराज छठे भाव में चल रहे हैं, राहु सप्तम में है, वर्ष के आरंभ में देवगुरु बृहस्पति अष्टम में होंगे और मई 2024 से भाग्य भाव में चले जाएँगे। ये ग्रहों की स्थिति है कुंभ लगन व कन्या राशि के लिए। सबसे इंपॉर्टेंट बात कि अगर आपका कॉम्बिनेशन कुंभ लगन व कन्या राशि का बनता है और आपकी कुंडली में केतु की दशा या अंतर्दशा चल रही है या और या गुरु की महादशा या अंतर्दशा चल रही है, अगर वर्ष 2024 में आपकी कुंडली में केतु की महादशा या केतु की अंतर्दशा या गुरु की महादशा या गुरु की अंतर्दशा चल रही है तो आपको सावधानी रखनी पड़ेगी और गुरु और केतु का कुछ ना कुछ उपाय करना पड़ेगा, क्योंकि जिस ग्रह की महादशा या अंतर्दशा चल रही है अगर वो गोचर में नेगेटिव अष्टम में आ जाता है तो वो आपको प्रॉब्लम देता है। गुरु की बात करें तो जब वर्ष का आरंभ होगा तो कन्या राशि से गुरु अष्टम में होगा और कुंभ लगन से वर्ष भर गुरु के केतु अष्टम में रहेगा। इसलिए हमें केतु और गुरु की कोई ना कोई रेमेडी करनी होगी। वीडियो के आगे आगे, आगे चलकर मैं आपको बता दूँगी कि हम केतु और गुरु का क्या उपाय कर सकते हैं। अब हम सबसे पहले आपके लिए बात करते हैं शुभ समय की, कि आप अगर आपका कुंभ लगन व कन्या राशि का कॉम्बिनेशन है तो वर्ष 2024 में आपके लिए शुभ समय कब शुरू होता है। मेरा मानना है आपके लिए शुभ समय शुरू होता है एक मई से लेकर एक मई से लेकर दिसंबर के बीच में आपको कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय लेना है, कैरियर से जुड़ा कुछ भी आपने प्लान कर रखा है वर्ष 2024 में, तो उसके लिए मई से दिसंबर के बीच में करिए। ये वो समय होगा जब आपको भाग्य का साथ भी मिलेगा और आपके पास अपॉर्चुनिटी आएंगी, विशेषकर कैरियर में बदलाव की। ये कैरियर में बदलाव का भी समय है और आपके स्थान परिवर्तन का भी समय है, क्योंकि कुंभ लगन से गुरु आपके चौथे भाव में आ जाएंगे। अब चौथे भाव में आके गुरु दो बातों का संकेत देगा। एक तो आपका स्थान परिवर्तन कराएगा किसी कारण, या तो आपको नौकरी में ट्रांसफर होगा, या आप जॉब बदलने के लिए शहर बदलेंगे, या आप विदेश जाएंगे, और या ये चौथे भाव का गुरु आपको प्रॉपर्टी खरीदने के लिए भी प्रेरित कर सकता है, क्योंकि गुरु का गोचर जब चार आठ बारह में होता है, क्योंकि जहाँ चौथे भाव में गुरु चल रहा है और कन्या राशि से गुरु वर्ष की स्टार्टिंग में आठ में था, तो कुंभ लगन व कन्या राशि के लिए वर्ष 2024 में प्रॉपर्टी खरीदने का बड़ा अच्छा संयोग बन रहा है। और बाई चांस आपकी कुंडली में गुरु की, मंगल की या शुक्र की दशा अंतर्दशा चल रही है तो आप वर्ष 2024 में प्रॉपर्टी में निवेश करके लाभ उठा सकते हैं। तो गुरु इस बात का संकेत दे रहा है।
इसके अलावा आपको इस वर्ष अपॉर्चुनिटी मिलेगी कैरियर में किसी प्रकार के बदलाव की संभावना बन रही है। हो सकता है वर्तमान जॉब को बदलें या वर्तमान जॉब में आपका ट्रांसफ़र हो जाए या आप विदेश चले जाएँ। तो इस तरीके से ये ये वर्ष जो है आपके लिए बदलाव का समय है और इस वर्ष आप बदलाव करते हैं तो फायदे में रहेंगे, क्योंकि रीजन क्या है कि कुंभ लगन से भी शनि का गोचर लगन पर हो रहा है। शनि महाराज जब भी द्वादश में लगन पर या कुटुंब भाव में चलते हैं तो इस बात का संकेत देते हैं कि अगर आप अपने वर्तमान स्थान को बदलेंगे तो आपको फायदा होगा। कई बार क्या होता है, हम अपने एक जगह पर बैठ के कोशिश कर रहे होते हैं लेकिन हमें वो ऑप्शन ही नहीं मिल रहा होता जो हम नौकरी चाहते हैं। और अगर आप बाई चांस उस जगह को बदलेंगे ना, जब शनि का गोचर द्वादश में लगन पर या कुटुंब में हो रहा है, तो फौरन आपको वैसी जॉब मिल जाएगी जैसे आप चाहते हैं। तो इस अब इस वर्ष 2024 में अगर कुंभ लगन व कन्या राशि के जातक विदेश जाने की सोचते हैं या जॉब के लिए स्थान परिवर्तन की सोचते हैं तो कैरियर में उनके लिए लाभदायक रहेगा। इस वर्ष जो अपने विवाह के इंतजार में थे उनका विवाह तय हो सकता है और जो दंपत्ति संतान प्लान करना चाहते थे संतान प्लान कर सकते हैं। वर्ष में कई बार आपके पास अवसर आएँगे जब आपको धन लाभ के अवसर मिलेंगे, क्योंकि लगन व राशि दोनों से ही आपका लाभ भाव एक्टिवेट हो रहा है। विद्यार्थियों को इस वर्ष का भरपूर इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि आपका पंचम और नवम भाव एक्टिवेट हो रहा है तो आपको इस वर्ष अपनी पढ़ाई करके आपका जो आने वाला भविष्य है उसको सुधारने की पूरी कोशिश करनी चाहिए। जैसे मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बताया कि अगर आपकी कुंडली में वर्ष 2024 में गुरु की महादशा या गुरु की अंतर्दशा और केतु की महादशा या केतु की अंतर्दशा चल रही है तो आपको गुरु और केतु की रेमेडी करनी है। अब केतु की रेमेडी के तौर पर तो आप सबसे पहली बात आप कुत्तों की सेवा कर सकते हैं, वो भी केतु की बहुत अच्छी रेमेडी है। केतु के लिए आप मंदिर में कमल का दान कर सकते हैं, वो भी बहुत अच्छी रेमेडी है। इसके अलावा केतु के लिए आप तिल का भी दान कर सकते हैं, वो भी केतु की रेमेडी है। और और आप चाहें तो दो या चार नीम के पेड़ लगा देंगे, वो भी केतु की बहुत अच्छी रेमेडी कहलाएगी। और और अगर हम बात करें गुरु की रेमेडी के बारे में तो गुरु की रेमेडी के तौर पर आप पीली वस्तुओं का दान कर सकते हैं, जिसमें पीले कपड़े हो सकते हैं, चने की दाल हो सकती है, किसी सुहागन स्त्री को तीन गुरुवार सुहाग सामग्री दे सकते हैं, तो वो भी गुरु की बहुत अच्छी रेमेडी हो जाएगी। इस तरीके से जिस ग्रह की महादशा या अंतर्दशा चल रही है और अगर वो गोचर में नेगेटिव आ रहा है, जैसे गोचर में दोनों केतु और गुरु अष्टम में आ रहे हैं, अगर आप उनकी रेमेडी कर लेंगे तो उसकी नेगेटिविटी खत्म हो जाएगी। अब हम बात करें कि वर्ष 2024 में हमारे लिए काम करने का समय तो मई से दिसंबर है, तो इस वर्ष हमारी सावधानी का समय क्या है? सावधानी का समय है हमारे पास जनवरी से अप्रैल। पहली बात, कन्या राशि से सप्तमेश गुरु अष्टम में रहेंगे वर्ष के आरंभ में और सप्तम भाव में राहु का गोचर है, तो दाम्पत्य जीवन में किसी प्रकार की तनाव, परेशानी, दाम्पत्य जीवन में सावधानी। और अगर उपाय के तौर पर आप हर हर शनिवार को चमेली के तेल का दीपक जलाकर सुंदरकांड का पाठ करेंगे तो दाम्पत्य जीवन में आपसी सब सौहार्द बढ़ेगा। और अगर आपका व्यापार पार्टनरशिप में है तो भी पार्टनरशिप में सावधानी रखिएगा, क्योंकि सप्तम भाव में राहु है जो भ्रम की स्थिति पैदा करता है और सप्तमेश अष्टम में जा रहा है।
इस वर्ष अगर आपको जॉब बदलनी है तो जनवरी से अप्रैल के बीच में जॉब मत बदलिएगा। जॉब बदलने का सही समय है मई से दिसंबर, और जनवरी से अप्रैल के बीच में व्यापार में किसी प्रकार की जोखिम लेने से बचे। जनवरी से अप्रैल के बीच में अगर आपका कोई कोर्ट केस आता है तो आपको सावधानी रखने की जरूरत है। कोर्ट केस में कुछ नेगेटिविटी होने की संभावना बनती है। कुटुंब से जुड़े मामलों में सावधानी। कुंभ लगन से राहु कुटुंब भाव में गोचर कर रहे हैं, जिसमें सदस्यों में आपस में विवाद होने की संभावना बनती है। केतु के, केतु का गोचर कन्या राशि के ऊपर हो रहा है। बुध और केतु की कनेक्टिविटी आती है तो जातक को भ्रम की स्थिति बनती है, चिड़चिड़ापन आता है, गुस्सा आता है। तो केतु की आप रेमेडी कर लेंगे तो आपको केतु का ये नेगेटिविटी कम हो जाएगी। और अपनी वाणी पे कंट्रोल रखिए, कोई ऐसा ना हो आपकी वाणी से काम बिगड़ जाए। तो दर्शकों, हमने देखा कि कुंभ लगन व कन्या राशि के लिए जो वर्ष 2024 का शुभ समय है वो मई से लेकर दिसंबर है और सावधानी रखने का समय है जनवरी से अप्रैल। मेरे हिसाब से कुंभ लगन व कन्या राशि के लिए वर्ष 2024 चौवन परसेंट तक बढ़िया जाने वाला है। बाई चांस आपकी दशाएं बहुत पॉजिटिव हुई, जैसे शनि की, बुध की या शुक्र की, तो परसेंटेज चौवन से साठ भी हो सकती है। तो दर्शकों, ये मेरा वीडियो था कि कुंभ लगन व कन्या राशि के लिए वर्ष 2024 कैसा रहेगा। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। इसके साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपनी वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।